चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। तो ओपनिंग ऑफ़ मैकेनिज्म हम लोग सीख लिया। अब हम लोग पढ़ते हैं मैकेन ओपनिंग stomata का कैसे होता है, ये तो बात हमको समझ में आ गई। अब हम क्या देखेंगे? क्लोजिंग। stomata जो है, stomata क्लोज कैसे होता है, ठीक है। stomata का क्लोजिंग का मैकेनिज्म देखेंगे। देखो stomata क्लोज कैसे होता है, इसमें सबसे बड़ा जो रोल होता है ना वो एब्सिसिक एसिड का होता है। एबीए हार्मोन होता है एक ठो नाम उसका एबीए है ना, एक बेटा हार्मोन होता है उसका नाम क्या होता है? एबीए, एब्सिसिक एसिड। नाम सुना है? एब्सिसिक एसिड का नाम सुना है बेटा? एब्सिसिक एसिड को हम लोग बोलते हैं स्ट्रेस, हाँ एब्सिसिक एसिड को हम लोग बोलते हैं स्ट्रेस हार्मोन। एब्सिसिक एसिड का नाम बोलते हैं हम लोग stress hormone, S T R E double S, stress hormone, ठीक है। एब्सिसिक एसिड को क्या बोला जाता है? स्ट्रेस हार्मोन। तो stomata कैसे क्लोज होगा, इसमें मेन रोल है एब्सिसिक एसिड का। अब देखो होता क्या है कि जो stomata है तो stomata को बंद करना है, तब होगा क्या, देखो थोड़ा सा उल्टा प्रोसेस होगा। जो मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी बढ़ गई थी, है ना, जो मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी में हमने देखा पोटेशियम आयन अंदर जा रहा था और सो और हाइड्रोजन आयन बाहर जा रहा था, अब वो उल्टा प्रोसेस होगा। अभी हमने क्या बताया, हाइड्रोजन कहाँ जाएगा बेटा, बाहर गया था ना, हाइड्रोजन कहाँ गया था, बाहर गया था ना, गार्ड सेल से निकल करके हाइड्रोजन बाहर की तरफ मूव किया। अभी हाइड्रोजन जो है वो अंदर की तरफ आएगा, देखो कैसे आएगा सिर्फ। अब आपके अंदर अब क्या हो चुका है, stomata ओपन है, मतलब क्या हो गया कि जैसे मैं ये कहूं कि जैसे ये देखो, ये ये मैं बना रहा हूं इस तरीके से मैं गार्ड सेल, ठीक है, और इसके बाहर में ये तुम्हारा सब्सिडरी सेल है, ठीक है, तो इसको मैं सब्सिडरी बोल रहा हूं, ठीक है, और ये क्या है, गार्ड सेल है, ठीक है। अब सब्सिडरी सेल में क्या है कि हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ गया है, H plus का कंसंट्रेशन बढ़ा हुआ है, है ना जी, क्योंकि वो तो चला गया था ना सब H plus इधर से बाहर गया था ना। अब अंदर में क्या हुआ है, जो पोटेशियम मैलेट है, पोटेशियम मैलेट बेटा अभी बताया सब सारा की बात है ना, तो पोटेशियम मैलेट का कंसंट्रेशन अंदर में हाई है, यानी सॉल्ट का कंसंट्रेशन हाई है, यानी कि अंदर के सेल का जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो ज्यादा हो चुका है अभी। कौन सा सेल का, गार्ड सेल का, और बाहर वाला का सेल का कॉम्परेटिवली क्या कर, क्या है ऑस्मोटिक प्रेशर, क्या है ऑस्मोटिक प्रेशर, क्या है बेटा ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, कम है।
कम है। कम है।
यही बात समझ लेना है। अभी जो ऑस्मोटिक प्रेशर अंदर में है, वो बढ़ा हुआ है। बाहर में जो ऑस्मोटिक प्रेशर है, वो कम गया है। अब बाहर पानी जाएगा, जैसे कि अब होगा क्या? देखो ध्यान से समझो। होगा क्या कि गार्ड सेल का पानी को बाहर जाना है। गार्ड सेल में जो वाटर भरा हुआ है, उसको बाहर जाना है। तभी गार्ड सेल का टर्जिडिटी कम होगा, है ना? तो जो एंडो ऑस्मोसिस हुआ था, उसको एक्सो ऑस्मोसिस करना पड़ेगा। तो इसमें देखो, ये जो एबीए हार्मोन होता है, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है? ये ये एक ऐसा हार्मोन है जो मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी को चेंज कर देता है। ये क्या करेगा बेटा? It change the change the membrane permeability membrane permeability ठीक है? ये मेम्ब्रेन के परमिएबिलिटी को क्या करेगा? चेंज कर देगा। मतलब ये उल्टा कर देगा। जिसका ई फ्लक्स हो रहा था, उसका अब इनफ्लक्स होगा, और जिसका इनफ्लक्स हो रहा था, उसका अब ई फ्लक्स होगा। अब ये समझने वाली बात है सर, ये होगा कैसे? है ना? अब ये होगा कैसे? तो देखो, बहुत इंटरेस्टिंग बात मैं बता रहा हूँ। पहले क्या हो रहा था बेटा, जब stomata का ओपनिंग हुआ था तो क्या हुआ था? बताओ। ई फ्लक्स मैं बात करता हूँ ई फ्लक्स की। किसका हुआ था ई फ्लक्स बोलो।
Hydrogen ion.
Hydrogen ion का।
Hydrogen ion.
Hydrogen ion.
और इनफ्लक्स किसका हुआ था?
K plus.
इनफ्ल
Potassium ion.
Potassium ion जो है वो अंदर आ गया था, इनफ्लक्स हो गया था। और ई फ्लक्स हो गया था हाइड्रोजन आयन का। अब ये क्या करेगा? हाँ अब ये उल्टा केस हो जाएगा। अब ये उल्टा हो जाएगा। देखो, बाहर जो हाइड्रोजन बढ़ गया है वो अंदर आएगा और जो अंदर से पोटेशियम बाहर जाएगा तो फिर से पोटेशियम बाहर जाएगा तो फिर से बाहर का जो बाहर में जो सब्सिडरी सेल है, फिर से उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा तो फिर से पानी अंदर से बाहर चला जाएगा। ठीक है ना बेटा? तो ये कैसे होगा जरा समझो इसको। है ना? समझ में आया कि नहीं? बोलो। चलो, अब इसको हम समझाते हैं थोड़ा सा। देखो, समझो कैसे होगा सर। अभी रिपीट कर देता हूँ। मैंने क्या बोला कि stomata को ओपन होने का कारण क्या था? मैं क्या बोला? What is the reason of opening of stomata stomata को ओपनिंग होने में पोटेशियम आयन का रोल था। पोटेशियम आयन आपसे कभी <clears throat> multiple choice question में भी आएगा कि कौन सा एलिमेंट है या कौन सा आयन है जो पोटे stomata को ओपन करवाता है। तो याद रखना एनसीईआरटी में भी लिखा गया बेटा मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर आगे पढ़ेंगे, उसमें पोटेशियम के बारे में पढ़ेंगे। पोटेशियम ही वो चीज़ है जो stomata को ओपनिंग और क्लोजिंग करने में हेल्प करता है, यानी गार्ड सेल का टर्जिडिटी को भी मेंटेन करता है, क्योंकि देखो अंदर जब पोटेशियम आता है तो गार्ड सेल टर्जाइड हो जाता है है ना? अभी हमने क्या बताया कि पोटेशियम अंदर आया तो गार्ड सेल क्या हो गया, टर्जिड हो गया।
और जब गार्ड सेल टर्जिड हो जाएगा तो गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा। गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो गया बेटा? मतलब गार्ड सेल अंदर आया पोटेशियम तक ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ा, ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ने की वजह से सब्सिडरी सेल से पानी चला गया कहाँ पे? कहाँ पे चला गया बेटा? गार्ड सेल में। भाई ऑस्मोटिक प्रेशर जहाँ पे हाई होता है वहाँ पे पानी जाता है ना बेटा। तो अगर गार्ड सेल के अंदर की तरफ़ ऑस्मोटिक प्रेशर हाई है तो सब्सिडरी सेल में ऑस्मोटिक प्रेशर जो है कम है, और सब्सिडरी सेल से पानी कहाँ चला जाएगा? गार्ड सेल के अंदर में, एंडोऑस्मोसिस हो जाएगा। तो फिर पानी बढ़ेगा तो गार्ड सेल का टर्जिडिटी बढ़ गया। बात समझ में आई? जब गार्ड सेल की टर्जिडिटी बढ़ गई तो गार्ड सेल ओपन हो गया। अब इसके बाद फिर एक, अभी गार्ड सेल के ओपन तो हो गया, अब ये क्लोज कैसे होगा? अब इसकी बात हमको समझनी है। stomata बेटा ओपन तो हो गया, अब ये बंद कैसे होगा? ये बात हमको समझनी है। मालूम क्या? ये बात हमको समझनी है। तो इसको मैं आपको समझाता हूँ कि गार्ड सेल अब जो है वो ओपन हो चुका है, अब ये बंद कैसे होगा ये मैं समझाने जा रहा हूँ। तो क्या है कि यहाँ पे एक हार्मोन होता है जिसका नाम होता है एबीए, एब्सिसिक एसिड। वो बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करता है। वो क्या करता है बेटा? मेजर रोल प्ले करता है। ठीक है, समझे कि नहीं? समझ गया ना बेटा? तो अब बताऊँ कैसे होता है? हाँ देखो तो समझो, अब मैं बता रहा हूँ। देखो रात के समय में फोटो, हाँ रात के समय में stomata होता है, stomata बंद होता है ना बेटा? मैंने क्या बोला था? stomata ओपन कब होता है? During day time. Stomata open कब होता है बेटा? ड्यूरिंग डे,
Day time.
है ना। ये stomata हाँ ओपन होता है।
Day time.
ठीक है, ओपन कैसे हुआ इसका हमने कंसेप्ट देख दिया था। ओपन stomata हमने देखा। अब क्लोज्ड कब होता है बेटा? क्लोज्ड कब होता है? During
Night night time.
Night time.
During night.
Night time.
ठीक है, रात के समय में stomata ओपन होगा, क्लोज होगा। पर ये होगा कैसे, ये हमको समझना है। तो देखिए बेटा, बेटा हम आपको जानते हैं, हम लोग आप, आपको बताया है कि क्या फोटोसिंथेसिस, जो फोटोसिंथेसिस होता है वो रात को होता है क्या? रात में पौधा फोटोसिंथेसिस करेगा बेटा?
No.
नहीं करेगा, नहीं करेगा, नहीं करेगा ना। अब जब पौधा बेटा रात में फोटोसिंथेसिस नहीं करेगा तो फोटोसिंथेसिस में होता क्या है भाई? जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, CO2 जो होता है, उसको यूज करके पौधा क्या बनाता है? छह कार्बन डाइऑक्साइड लेगा और एक मॉलिक्यूल्स क्या बना देगा बेटा? ग्लूकोज।
यही तो करता है ना। बात समझो, छह कार्बन डाइऑक्साइड लेगा पौधा और एक क्या बना देगा बेटा? ग्लूकोज, है कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलो। अब इसको हम आगे चैप्टर में आएगा ना फोटोसिंथेसिस तो पढ़ेंगे इसके six C O two plus twelve H two O बनाता है six H twelve O six plus six H two O plus six O two, तो ये रिएक्शन बैलेंस करके हम दिखाएँगे आगे। बस अभी इतनी सिंपल सी बात समझनी है कि six carbon dioxide is required for the formation of one यानी बेटा जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड है वो फोटोसिंथेसिस जब होते रहेगा तो वो यूज हो जाएगा, है कि नहीं? लेकिन रात के समय बेटा फोटोसिंथेसिस नहीं होता है। इसके वजह से क्या होता है कि CO2 का कंसंट्रेशन क्या होता है, गार्ड सेल के अंदर में बढ़ जाता है। बात समझ में आई? CO2 concentration क्या हुआ, बढ़ गया। कहां पे? G U A R D, guard cell के अंदर में। समझ में आया? अब जब गार्ड सेल के अंदर में CO2 का, हाँ बोलो बोलो बेटा,
सर मुझे स्क्रीन दिखाई नहीं दे रही।
तुम्हारा तुम्हारा नेटवर्क प्रॉब्लम है बेटा, एक बार फिर से ऑफ करके ऑन हो जाओ। एक मिनट रुको, मैं देखता हूं यहां से। अभी मत ऑफ होना रे, नहीं तो हंड्रेड पार्टिसिपेंट है, फिर बाहर बाहर चले जाओगे फिर, ठीक है? हंड्रेड से
हाँ हंड्रेड है इसलिए मैं लेफ्ट नहीं।
हाँ लेफ्ट मत होना, नहीं तो बाहर चले जाओगे फिर दोबारा लेफ्ट भी नहीं ज्वाइन भी नहीं हो पाओगे, है ना? जब हंड्रेड से कम रहे तो लेफ्ट होकर के दोबारा ज्वाइन हो सकते हो।
हाँ।
क्या है कि हंड्रेड रहता है तो फिर पता नहीं जैसे हटोगे दूसरा कोई आ जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। अभी दूसरा कोई आएगा तो उसको कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि पूरी पूरी जो चीज है ना वो रिकॉर्डेड चल रही है, है ना? कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, क्लास रिकॉर्ड हो रहा है बेटा, एकदम बेहतरीन तरीके से रिकॉर्ड हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है आपको, है ना? रिकॉर्डिंग चल रही है, रिकॉर्डिंग में कोई दिक्कत नहीं है, है ना? जो भी चीज मैं पढ़ा रहा हूं वो सब लाइव हो रहा है रिकॉर्डिंग, ठीक है? देखो अभी दिखाई दे रहा है स्क्रीन, स्क्रीन दिखाई दे रहा है?
नहीं।
नहीं दिखाई दे रहा है? क्यों नहीं दिखाई दे रहा है भाई? नेटवर्क देखो, नेटवर्क आ रहा है क्या?
सर नेटवर्क अच्छा है।
अच्छा चलो, हो सकता है दो तीन मिनट में सही हो जाए बेटा, है ना? यहाँ पे तो कोई ऐसा दिक्कत ही नहीं है, यहाँ से तो पूरा सब ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं चल रहा है इधर से। सब लोगों को दिखाई दे रहा है। तुम्हारा बेटा कुछ तो प्रॉब्लम होगा, देखो दोबारा देख, देखो दोबारा ज्वाइन होकर के देखो। अगर मान लिया कि नहीं ज्वाइन हो, तुम इमीडिएट रीज्वाइन करो, है ना, रीज्वाइन करो। एक बार क्या होता है, कभी कभी मोबाइल में प्रॉब्लम आती है, है ना, उसके बाद से दिक्कत आता है, ठीक है। तो चलो देखते देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन गार्ड सेल के अंदर में बढ़ गया, ठीक है। अब जैसे ही बेटा कार्बन डाइऑक्साइड का गार्ड सेल में अंदर कंसंट्रेशन बढ़ा, तो कार्बन सेल, सेल क्या होता है बेटा, एबीओ को बढ़ा देता है। किसको बढ़ा देता है? एबीए को बढ़ा देता है। किसको बढ़ाता है? एबीए। एबीए को का क्या नाम बताया? एबीए का नाम क्या बताया?
अब्सिसिक एसिड, है ना? ये अब्सिसिक एसिड को बढ़ा देता है।
Citric acid.
तो अब्सिसिक एसिड बढ़ गया। अब अब्सिसिक एसिड क्या करता है बेटा? मम change the membrane permeability, C H A N G, change. इसको क्यों लिख दिया बेटा, इसको क्यों लिख दिया स्क्रीन पे, ठीक है। Change membrane permeability, membrane permeability, membrane permeability change करने का मतलब क्या हो गया कि अब ये उल्टा काम करेगा। अब ये क्या कर देगा बेटा, उल्टा कर देगा, है ना। देखो अगर कोई डॉट फॉट मारेगा ना तो उसको रिमूव कर दूँगा दो मिनट के अंदर में यहाँ पे बेटा। वैसे भी कोई कोई डॉट डॉट लिख रहा है, मैं नेम डिटेक्टर लगा करके रिमूव कर दूँगा उसको तुरंत, डॉट डॉट किया तो, ठीक है। तो चेंज करेगा मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी। अब मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी चेंज करेगा तो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा ना प्रोसेस, उल्टा हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा उल्टा बताओ। ई फ्लक्स, ई फ्लक्स किसका होगा अब, अब ई फ्लक्स किसका हो जाएगा, पोटेशियम आयन का।
Potassium Potassium
हाँ आ,
Potassium ion.
ion. Potassium ion.
इन, हाँ, इन फ्लक्स किसका हो जाएगा, इन फ्लक्स किसका हो जाएगा, हाइड्रोजन आयन का,
Hydrogen ion.
Hydrogen ion.
ठीक है। तो जब इन फ्लक्स हाइड्रोजन आयन का हो जाएगा तो अब पोटेशियम तो अब बाहर चला गया बेटा, यानी सॉल्ट खत्म हो जाएँगे अब। तो अब ऑस्मोटिक प्रेशर गार्ड सेल का क्या हो जाएगा, डिक्रीज। और जब बेटा गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा तो कॉम्परेटिवली सब्सिडरी सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा, इसलिए अब हो जाएगा गार्ड सेल्स में एक्जो ऑस्मोसिस, एक्जोस्मोसिस हो गया, ठीक है, एक्जोस्मोसिस हो गया। एक्जोस्मोसिस हो जाएगा तो गार्ड सेल का पानी बाहर, तो गार्ड सेल का पानी बाहर, तो गार्ड सेल का टर्गर प्रेशर क्या बोला, क्या हो जाएगा बेटा, गार्ड सेल का टर्गर प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा। जब टर्गर प्रेशर डी, हाँ, टर्गर प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा तो stomata, stomata क्लोज्ड।
Close.
समझ में आ गया? बस यही पूरी तरीका है बेटा, बस यही है, उल्टा कहानी चला है। लिबिट ने जो कॉन्सेप्ट बताया था वही कहानी इसमें भी है, बस खाली उल्टा हो गया। यहाँ पे मेजर रोल क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ही बढ़ता है ना बेटा सेल के अंदर में, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तुमको ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, ठीक है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ेगा, एक हार्मोन जो होता है, इस हार्मोन का हम लोग क्या बोल रहे हैं, अब्सिसिक एसिड, ये हार्मोन जो है ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये हार्मोन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि अब्सिसिक एसिड को बढ़ाने में कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत बड़ा रोल है बेटा। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा वैसे ही अब्सिसिक एसिड क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। और अब्सिसिक एसिड इंक्रीज करेगा तो मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी को उल्टा कर देगा। जो ई फ्लक्स हो रहा था उसका अब इन, अब इनफ्लक्स हो जाएगा, और जिसका इनफ्लक्स हो रहा था उसका इनफ्लक्स हो गया। हाइड्रोजन आयन का इनफ्लक्स हो गया, पहले हाइड्रोजन आयन बाहर जा रहा था, अब अंदर आ रहा है, इनफ्लक्स हो रहा है।
ठीक है? अब पोटेशियम बाहर चला गया। पोटेशियम बाहर गया तो बाहर का ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा और गार्ड सेल के अंदर का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा? कम गया। अब जैसे ही बेटा गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर कम हो गया, प्रोसेस क्या हो गई? एक्सोऑस्मोसिस। एक्सोऑस्मोसिस हुआ टर्गर प्रेशर लॉस और stomata closed. Now finished. You understand और नॉट? बेटा ये समझ में आ गई पूरी कहानी? ये पूरी कहानी समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.